स्री सचिदानन सद्गुरू साइनात महराज कीजे अध्याय छे रामनौमी का उत्सो मस्जित का जिर्णो धार गुरू के कर उसपर्ष की महिमा चंदन समारो और सो रामनौमी का समन्वै मस्जित का जिर्णो धार गुरू के कर उसपर्ष के गुन जब सद्गुरु ही नाव के खेवया है तो वे निश्य ही कुसलता तत्वा सरलता पूर्वा किस भव सागर से पार उतार देंगे सद्गुरु सब्द का उच्चारन करते ही मुझे स्री साई की स्मृति आ रही है ऐसा प्रतीत होता है मानो वे स्वयम मेरे सामने खड़े हैं मेरे मस्तक पर उदी लगा रहे हैं देखो देखो वे अब अपना वरत हस्त उठा कर मेरे मस्तक पर रख रहे हैं अब मेरा हिर्दे आनन से भर गया है मेरे नेत्रों में प्रेमाश्रू बह रहे हैं सद्गुरु के करस्पर्ष की शक्ति बहाना सेरे जनक है लिंग शरीर जो संसार को भस्म करने वाली अगनी से भी अधिक से नस्ट नहीं होता वह गुरु के करस्पर्ष से पल भर में नस्ट हो जाता है अनेक जन्मों के समस्त पाप नस्ट हो जाते हैं ऐसे व्यक्ति जिन्हें धार्मिक और इस्वरिय प्रसंगों में पूर्ण अरुची हैं उनके भी मन स्थिर हो जाते हैं स्रिसाई बाबा के मनोहर रूप के दर्शन कर कंट प्रफुलता से रुद्ध हो जाता है आखों से अस्रुधारा प्रवाहित होने लगती है और जब हिर्दे भावों से भर जाता है तब सोहम भावत की जागरिती होकर आत्मनुभाव के आनंद का अभास होने लगता है मैं और तू का भेत द्वैत भावनस्ट हो जाता है और तच्छन ही ब्रह्म के साथ अभिनता प्राप्त हो जाती है जब मैं धार्मी ग्रंथों का पठन करता हूँ तो छन छन में सद्गुरु के स्मृति हो आती है बाबा राम या क्रिष्ण का रूप धारन कर मेरे सामने खड़े हो जाते हैं और स्वैम अपनी जीवन कथा मुझे सुनाने लगते हैं अर्था जब मैं भगवान भागवत का स्मरन करता हूँ तब बाबा स्री क्रिष्ण का स्वरूप धारन कर लेते हैं और तब मुझे ऐसा प्रतीत होने लगता है कि वे ही भागवत या भक्तों के कलेनार्थ उद्ध्व किता सुना रहे हैं जब कभी भी मैं किसी से वार्ता लाप किया करता हूं तो मैं बाबा की कथाओं को ध्यान में लाता हूं जिससे उनका उप्युक्त अर्थ समझाने में सफल हो सको तब एक सब्द या वाक्य की रचना भी नहीं कर पाता हूं परन्तु जब वे स्वयम क्रिपा कर मुझसे लिखवाने लगते हैं तब फिर उसका कोई अंत नहीं होता जब भक्तों में अहंकार की व्रिधी होने लगती है तो वे सक्ति प्रदान कर उसे अहंकार सूने बना कर अंतिम धे की प्राप्ति करा देते हैं तथा उसे संतुष्ट कर अक्ष्य सुख का अधिकारी बना देते हैं जो बाबा का नमनकर अनन्य भाव से उनके शरन में जाता है उसे फिर कोई साधना करने की अवस्त्त नहीं है धर्म अर्थ काम और मोक्ष उसे सहजी प्राप्त हो जाते हैं इस्वर के पास पहुचने के चार मार्ग हैं कर्म ज्यान योग और भक्ती इन सब में भक्ती अधिक कंकटा किर्ण गड़ों और खाईयों से परिपोर्ण है यदि सद्गुरु पर विश्वास कर गड़े और खाईयों से बचते हुए पदा नुक्रमन करते हुए सीधे अग्रसर होते जाओगे तो तुम अपने धी अर्थात इश्वर तक आसानी से पहुच जाओगे स्रीसाई बाबा ने निश्यात्मक स्वर में कहा है कि स्वयम बाबा और उनकी विश्व को उत्पत्ती रक्षन तथा लएकरने आदि की भिन भिन सक्तियों के प्रितकत्व में भी एकत्व है इसे ही ग्रंतकारों ने दर्शाया है भक्तों के कल्यानार स्रीसाई बाबा ने स्वयम जिन वचनों का से आश्वाशन दिया था उनको नीचे उद्रित किया गया है मेरे भक्तों के घर अन्न तथा वस्त्रों का अभाव कभी नहीं होगा यह मेरा व्यासिस्ट है कि जो भक्त मेरी शरन आ जाते है और अंतकरन से म मेरे उपासक है मैं उनके कल्यनार सदेव चिंतित रहता हूं स्रीकृष्ण भगवान ने गीता में भी यही समझाया है इसलिए भोजन तथा वस्त्र के लिए अधिक चिंता ना करो यदी कुछ मांगने की अभिलासा है तो इश्वर को ही मांगो सांसारिक मानव उपाधियां त्याक कर इश्क्रिपात था अभैदान प्राप्त करो उन्ही के द्वारा सम्मानित होओ सांसारिक साधनों से कुपत गामी मत बनो अपने इस्ट को दिर्धता से पकरलो समस्त इंद्रियों और मन को इश्वर चिंतन में प्रवरित रखो किसी चित स्थिर सांत और निर्भय हो जाएगा इस प्रकार की मना स्थिति प्राप्त होना इस बात का प्रतीक है कि वसुसंगती में हैं यदि चित की चंचलता नस्ट ना हुई तो उससे एकाग्र नहीं किया जा सकता बाबा के उप्युक्त सब्दों को उद्रित कर ग्रंथकार सिर्डी के रामनौमी उत्सव का वर्णन करता है सिर्डी में मनाय जाने वाले उत्सव में रामनौमी अधिक धूमधाम से मनाई जाती है अतेव इस उत्सव का पूर्ण बिवरन जैसा की साईलिला पत्रिका के प्रिस्ट संख्या एक सो संतानवे पर प्रकासित हुआ था य रंतु एक के भी संतान ना थी स्री साइं बाबा की क्रिपास से उन्हें एक पुत्रत्न की प्राप्ती हुई इस हर्स के उपलक्षे में सन अठारा सो संतानबे में उन्हें विचार आया कि सिर्डी में मेला अत्वा उर्स भरवाना चाहिए उन्होंने या विचार सिर्डी के अन्य भक्तितात्या पाटिल दादा कोते पाटिल और माधावरा के समक्ष बिचार अनार्थ प्रकट किया उन सभी को या बिचार अती रुचिकर प्रतित हुआ अथा उन्होंने बाबा की भी स्विक्रिती और आश्वाशन प्राप्त हो गया उस उर्स भरने के लिए सरकारी आग्या विशक थी इसी लिए एक प्रार्थना पत्र कलेक्टर के पास भेजा गया परन्तु ग्राम कुलकर्णी पटवारी के अपत्ती उठाने के कारण अस के कारण स्विक्रिती प्राप्त ना हो सकी परन्तु बाबा का आश्वाशन तो प्राप्त हो ही चुका था था पुनाह प्रयत्न करने की स्विक्रिती प्राप्त हो गई बाबा की अनुमती से राम नौमी के दिन उर्ष भरना निश्चित हुआ ऐसा प्रतीत होता था कि कुछ निस्कर्स ध्यान में रख कर ही उन्होंने ऐसी आग्या दी अर्थात उर्ष वा राम नौमी के उत्सवो का एकी करन तता हिंदू मुस्लिम एकता जो भविस्य की घटनाओ से ही स्पस्ठ है की या धेपूर्ण सफल हुआ प्रतम बाधा तो किसी प्रकार हल हुई अब दूत्य कठिनाई जल के अभाव की उपस्ठ हुई सिर्डी तो एक छोटा सा ग्राम था और पूर्वकाल से ही वहां जल का अभाव बना रहता था गाव में केवल दो ही कुए थे जिन में से एक तो प्राया सूख जाता था दूसरे का पानी खा रहा था बाबा ने उसमें फूल डाल कर उसके खारे जल को मिठा बना दिया लेकिन एक कुए का पानी कितने लोगों को परियाप्थ हो सकता था इसलिए तात्या पाटिल ने बाहर से जलमगवाने का प्रबंद किया लकडी वबासों की कच्छी दुकाने बनाई गई तथा कुस्तियों का भी आयोजन किया गया गोपाल राओ गुंड के एक मित्र दामू अन्ना कासार अहमद दगर में रहते थे वे भी संतान हीन होने के कारण दुखी थे स्री साई बाबा की क्रिपास से उन्हें एक पुत्रतन की प्राप्ती हुई स्री गुंड ने उनसे एक ध्वच देने को कहा एक ध्वच जागिरदार स्री नाना साहिब निमोन करने भी दिया ये दोनों ध्वच बड़े समारो के साथ गाउं में से ही निकाले गए और अंतमियोने मस्जिद जिसे बाबा द्वार का माई के नाम से फुकारते थे उनके कोनों फर फ़रा दिया गया या कारिक्रम अभी भी पूर्वत ही चलता रहा है चंदं समारों इस मेले में एक अन्य कारिक्रम का भी स्रिगनेश हुआ जो चंदोन उत्सो के नाम से प्रसिद है या कोरहल में के एकमुसलिम भक्त श्री अमीर सककर दलाल के मस्तिस्क की सूझद थी प्राया इस प्रकार का उत्सोसित मुसलिम संतों के सम्मान में ही किया जाता है बहुत सा चंदन घिसकर और बहुत छंदन धूप थालियों में भरी जाती है ताथ लोबान जलाया जाते हैं और अंत में उन्हे मस्जद में पहुचा कर जुलस समाप्त हो थालियों का चंदन और धूप नीम पर और मस्जित की दिवारों पर डाल दिया जाता है इस उत्सव का प्रबंध प्रतम तीन वर्सों तक स्री अमीर सक्कर ने किया और उसके पर साथ उनकी धर्म पत्नी ने किया इस प्रकार हिंदों द्वारा ध्वज वह मुसल्मानों द्व साइब आबा के भकतों को अत्यंति प्रिय और पवित्र कारे करने के लिए बहुत से स्वायमसे वगसत हो जाते हैं और वे मेheure मेने के प्रबंध में सक्रिय भाग लेते हैं थे आफिंट बाहर के समस्त कार्यों का भार तात्या पार्टिल और भीतर के कार्यों को स्री साइं बाबा की एक परमभक्त महिला राधा कृष्णमाई संभालती थी इस अवसर पर उनका निवास अस्थान अतिथियों से परिपूर्ण रहता और उन्हें तब लोगों की आउसत्ताओं का भी ध्यान रखन पड़ता था साथ ही वे मेले की समस्त अवस्यक वस्तों का पर प्रबंद करती थी दूसरा कारे जो वे स्वयम खुसी से किया करती थी वह मस्जित की सफाई करना चूना पोतना आदी मस्जित के फर्स पर दिवारे निरंतर धुनी जलने के कारण काली पड़ गई थी जब र पड़ती थी और सफाई व अपुताई हो जाने के पसात पुर्वत सजादी जाती थी बाबा का अत्यनत प्रिय कारे गरीबों को भोजन कराना भी इस कारेक्रम का एक अंग था इस कारे के लिए ब्रिहत भोज का आयोजन किया जाता था और अनेक प्रकार की मिठाया बनाई जाती थी यह सब कारे राध्य क्रिश्रमाई के निवास अस्थान पर ही होता था बहुत से धनादेव स्रिमंत भक्त इस कारे में अधिक सहायता पहुचाते थे उर्ष काराम नौमी के त्योहार में समन्वय सब कारेक्रम इसी तरह उत्तम प्रकार से चलता रहा और मेले का महत् गया सन 1911 में एक परिवर्तन हुआ एक भक्त क्रिश्न राव जोगे स्वर्भेस्म अम्रावती के दादा साहेब से के साथ मेले के एक दिन पुर्वसीर्डी के दिछित वाड़े में ठहरे जब वे दालान में लेटे हुए बिस्राम कर रहे थे तभी उन्हें कल्पना सूज स्री लक्ष्मन राव उपनाम काका महाजनी पूजन सामगरी लेकर मश्जित की और जा रहे थे उन दोनों में विचार पीने में होने लगा और उन्होंने सोचा कि सिरडी में उर्सवा मेला ठीक रामनौमी के दिन ही भड़ता है इसमें अवसे ही कोई गूड रहस्य नहे थ सौकस भी स्री ग्रेस कर दिया जाए काका महाजनी को या रिचार रिचिकर प्रतीत हुआ अब मुख्य कठिनाई हरिदास के मिलने की थी जो इस सु बाउसर पर कीर्टन वाई श्वर गुना नुवात कर सके परंतु भिस्म ने इस समस्या को हल कर दिया उन्होंने कहा कि मेरा स् त्यार हो चुका है मैं उसका ही किर्टन करूंगा और तुम हार्मोनियम पर साथ करना तथा राधा कृष्रमाई सुन्ट वड़ा सोट और सक्कड मिस्रिच चुन तयार कर देंगी तब वे दोनों से रही बाबा के स्विक्रिती प्राप्त करने मस्जिद को गए बाबा तो पंतर्यामी थे उन्हें सब पुछ गया था कि वाड़ा में क्या क्या हो रहा है बाबा ने महाजनी से प्रश्न किया वहां क्या चल रहा था इस आकस्मिक प्रस्न सेव का महाजनी घबरा गए और बाबा के सब्दों का अभिप्राय ना समसकने की कारण वह स्तब्द होकर अर्थना की बाबा ने भी सहर सनुमती देती सभी भक्त हर्शित हुए और राम जन्मोत्सो मनाने की तैयार्या करने लगे दूसरे दिंडरंग बिरंगी जंडियों से मज़ित सजा दी गई श्रिमती राधा कृस्नमाई ने एक जूला लाकर बाबा के आसन के समक्ष रख द यहां महाजनी संकीत थे कि बाबा उत्सो मनाने की आगया देंगे भी या नहीं परंतु जब वे बाबा के समीप पहुचे तो बाबा ने उनसे प्रस्ण किया यह सब क्या है यह जूला क्यों रखा है महाजनी ने बतलाया कि राम नौमी का कारेक्रम प्रारम हो गया है और इ खार तोन होने काकाजी के गले में डाल दिया दूसरा भिस्म के लिए भेज दिया अब कीर्तन प्रारम हो गया था कीर्तन समाप्थ हुआ तब स्री राजाराम की उच्छ स्वर से जह जह कार हुई कीर्तन के स्थान पर गुलाल की वर्षा की गई जब हर कोई प्रसंता से पर पड़ी वस्तुता जिस समय गुलाल की वर्षा हो रही थी उसके पुछकन अनायास ही बाबा की आख में चले गए तब बाबा एकदम प्रुद्ध होकर उच्छ स्वर में अपसब्द कहने वा कोसने लगे याद्रिस से देखकर सब लोग भैभीत होकर सिट पिटाने को कब बुरा मानने वाले थे बाबा के इन सब्दों का वाक तथा वाक्यों को उन्होंने आशिरवात समझा उन्होंने सोचा कि आज राम का जनम दिन है अता रावन का नास अंकार इवं दुस्ट प्रवृति रूपी रक्षसों के संगहार के लिए बाबा को क्रोध उत्प रचा जाता था तब बाबा इसी प्रकार कुपित हो जाया करते थे इसलिए वे सबस्तब्धी रहे इधार राधा कृष्माई भी भैभी थी कि कहीं बाबा जूला तोड़ फूर ना डाले इसलिए उन्होंने काका महाजनी से जूला हटाने के लिए कहा परंतु बाबा ने उन्हें असा करने से रोका कुछ समय पर साथ बाबा सांथ हो गए और उसी दिन की महापूजा और आर्ती का कारेकरम समाप्त हो गया उसके बाद काका महाजनी ने बाबा से जूला उतारने की अनुमती मांगी परंतु बाबा ने असुकृत करते वे कहा कि अभी उत्सो संपूर्ण नहीं हुआ है अगले दिन गुपाल काला उत्सो बनाया गया जिसके परसाथ बाबा ने जूला उतारने की आग्या दे दी उत्सो में दही मिस्रित पौहा एक मिट्टी के बरतन में लटका दिया जाता है और किरतन समाप्त होने पर वा बरतन फोर दिया जाता है और प्रसाथ के रूप में वा पौहा सबको बित्रित कर दिया जाता है जिस प्रकार स्री कृष्ण ने गौालों के साथ किया था रामनोमी उत्सो इसी तरह दिन भर चलता रहा दिन के समय दो ध्वजों का जुलूस रात्री के समय चंदन का जुलूस बड़ी धूम धाम और समारों के साथ निकाला गया इस असमय के पस्षाथ ही उर्ष रामनोमी में परिवर्तित हो गया अगले वर्ष सन 1912 से रामनोमी के कारेक्रोमों की सुची में ब्रिधी होने लगी स्रीमती राधा कृष्ण माई ने चैत्र की प्रतिपदा के नामसप्ता प्रारंब कर दिया लगातार दिन रात साथ दिन तक भगवान लेना नामसप्ता कहलाता है सब भक्त इसमें बारी बारी से भाग लेते थे वे कभी वे भी प्राता का सम्मिलित हो जाया करती थी देश की सभी भागों में रामनोमी का उ इसलिए अगले वर्स हरी दास से मिलने की कठनाई पुना उपस्तित हुई परंतु उत्सव के पूर्व ही यह समस्या हल हो गई पाच शा दिन पूर्व ही महाजनी की बाला बुवा से अकस्मात भेट हो गई बुवा साहेब आधुनिक तुकाराम के नाम से प्रसिद्य थे और इस वर्स कीरतन का कारे उन्हें सौपा गया अगले वर्स सन 1913 में हरीदास ब्रिहत सिध कवटे ग्राम में प्लेक कप प्रकोप होने के कारण अपने गाउं में हरीदास का कारे नहीं कर सकते थे इस वर्स वे सिर्डी में आए काका साहेब दिछित ने उन्हें उनके कीरतन के लिए बाबा से अनुमती मांगी बाबा ने भी उन्हें यथेस्ट पुरुसकार दिया सन 1914 में हरीदास की कठनाई बाबा ने सदयव के लिए हल कर दी उन्होंने यह कारे स्थाई रूप से दा उत्सो के औसर पर लोगों की संख्या में उत्रोतर ब्रिधी होने लगी चैत्र सुकल अस्टमी के द्वादसी तथा सिर्डी में लोगों की संख्या में इतनी अधिक ब्रिधी हो जाया करती थी मानो मधुमक्खी का छत्ता लगा हो दुकानों की संख्या में भी बिर्धी हो गई प्रसित पहलवानों की कुस्तियां होने लगी गरीबों को ब्रिह दस्तर पर भोजन कराया जाने लगा राधा कृष्णमाई के घोर परिश्रम के फल सुरूप सेड़ी को संस्थान का रूप मिला संपत्ती भी दिन परति दिन बढ़ने लगी एक सुन्दर घोड़ा पाल संपती बहुत बढ़ी परन्तु बाबा उन सब से सदा निर्पेक्षी रहते थे वे सदयों उसे उपेक्षा की द्रिस्टी से देखते थे और सदयों की भाती ही साधारन वेश्वुसाधारन करते थे यह ध्यान देने योग्य है कि जुलू सथा उत्सों में युन्दू और मदवेद ही हुआ पहले पहल तो लोगों की संख्या पांच हजार से साथ हजार के लगभख होती थी परन्तु किसी किसी वर्ष तो यह संख्या 75,000 तक पहुँच आया करती थी फिर भी ना कोई बिमारी फैली ना कोई दंगा ही हुआ मस्जित का जिर्नोधार जिस प्रकार उर्स या मेला लगाने के लिए लगाने का विचार प्रथमता स्रे गुपाल गुंड को आया था उसी प्रकार मस्जित के जिर्नोधार का विचार भी प्रथमता उन्हें ही आया उन्होंने इस कारे के निमित पत्थर कत्रित कर उन्हें वर्गा कार करवाया परन्तु इस कारे कस्रे उन्हें प्राप्त नहीं होना था या सुवयस्तो नाना साहिब चांदोरकर के लिए बहुत ही सुरच्छित था और फर्ष या कफर्ष का कारेका का साहिब दिक्षित के लिए प्रारम में बाबा ने इन कारेों के लिए सुकृती नहीं दी परंतु उस्थानिय भक्त महा सपती के आगरा करने से बाबा की सुकृती प्राप्त हो गई और एक रात में ही मस्जित का पूरा फर्ष बन गया अभी तक बाबा एक टाट के टुकडे पर ही बैठते थे अब उस टाट के टुकडे को वहां से हटा कर उसके अस्थान पर एक छोटी सी गादी बिचा दी गए सन 1911 में सभा मंडबी घोर परिश्रम के उपरान ठीक हो गया मस्जित का आंगन बहुत छोटा और असुविधा जनक था काका साहिब दिच्छित आंगन को बढ़ा कर उसके ऊपर छपर बनवाना चाहते थे यह थेस्ट द्रवेरा से ब्याएकर उन्होंने लोहे के खंबे वल्लियां वक्याचिया मोल ली थी और कारे भी प्रारंभ हो गया दिन रात परिश्रम कर भक्तों ने लोहे के खंबे जमी क्रोधित हो गए वे एक हाथ से खंबा पकड़कर उसे उखाड़ने लगे और दूसरे हाथ से उन्होंने तात्या का साफ़ा उतार लिया और उसमें आग लगाकर गड़े में फेक दिया बाबा के नेत्र जलते वे अंगारे के स्रदिस लाल हो गए किसी को भी उनकी और आग उठाकर देखने का साहस नहीं होता था सभी बुरी तरह भैभीत होकर विचलित होने लगे कि अब क्या होगा भागो जी सिंदे कुछ साहस करके आगे बढ़े पर बाबा ने उन्हें धक्का देकर पीछे धकेल दिया माधव राव की भी वही गती हुई बाबा उनके उपर भी इत के ठेले फेकने लगे जो भी उन्हें सांथ कराने गया उसकी वही दसा हुई कुछ समय के पस साथ क्रोध सांथ होने पर बाबा ने एक दुकांदार को बुलाया और एक जरीदार साफा खरीद कर अपने हाथों से उसे तात्या के सिर पर बाढ़ने लगे जैसे कोई विसे समान उन्हें दिया गया हो या विचित्र विवहार देखकर भक्तों को आशर हुआ वे समझ नहीं पा रहे थे कि किस अग्यात कारण से बाबा इतने क्रोधित हुए उन्होंने तात्या को क्यूं पीटा और तच्छन ही उनका क्रोध क्यूं सांथ हो गया बाबा कभी- अति गंभीर तता सांथ मुद्रा में रहते थे और बड़े प्रेम पूरोग वारता लाप किया करते थे परन्तु अनाया सी बिना किसी गोचर कारण से वे क्रोधित हो जाया करते थे ऐसी घटनाएं देखने में आ चुकी हैं परन्तु मैं इसका निर्णन नहीं कर सकता कि उ कौन सी लिखूं और कौन सी छोड़ूं अता इस क्रम में में वे याद आती जाएंगी उसी प्रकार उनका वर्णन किया जाएगा अगले अध्याय में बाबा यवन है या हिंदू इसका विवेचन किया जाएगा तथा योग साधल सकती और विसयों पर विविचार किया जा श्री सद्गुरु सायना थरपनमस्तु सुभांभावत्तु सप्ता परायना प्रत्मा विश्रामा